कि अपना ताइम मैनेज्ज करते हैं उसमें अपने डेज्ज्ट करते हो आप और डेज्ट में मैंनेज्ट करके रिजर्स कैसे लाते हैं उसके वारे में आज आप से बात करने माला हूं तो यह हमारी चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक करके मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा वैसनमुक्त इतग्यों महाराष्ट में अकॉला नाकपूर पुणे मुंबई यह हमारे होस्पिटल से यहां प्रेक्टिस करते हैं सबके लिए मानसिक स्वास्थ और वैसनमुक्त भारत है हमारा मिशन है सक्सेश्फुल लोग अपने पूरे दीन जो है वो तीन में डिवाइड करते हैं मतलब उनका टाइम जो है वो तीन में डिवाइड होता है जब हम दिनों की बात करते हैं तब एक हैं बेस रिजल्ट इस इनटarner है जिसमें वह बेस्ट लाते हैं अबी प्रीपरेशन डिज मैं और नंबर तीन रेस्ट डना रिक्रीएशन डिज तौब हम स्कुर्ण करेंगे बेस रिजल्ट इस कि है तो बेस रिजल्ड डेस मतलब क्या है बेस डेसका मतलब ऐसा है कि वो दिन जिस दिन इनका बेस result day होंगा वो दिन ये लोग वो काम करते है कि जिसमें उनको maximum results आते है तो वो दिन वो कोई planning करेंगे ने, वो दिन अपना time गमाएंगे ने वो दिन वो recreation करेंगे ने कुछ नहीं करेंगे वो दिन वो सिर्फ actions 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 and actions करेंगे और actions कोंसी जो action में उनको मज़ा आती है जो actions उनकी passion है, जो action में वो ठकते नहीं है, जो action में उनको बहुत enjoyment मिलता है, happiness मिलता है वो action करते है और ये passionate वाली जो action है उसमें मज़ा भी आ रहा है आनन्द भी ले रहे है ठकते भी नहीं है और पैसा भी मिल रहा है इस तरह का जो passionate work उनका वो करते रहते हैं और वो इसमें results produce करते हैं तो यह best result days अब second slot जो है days का वो preparation days और preparation days इसका मतलब यह है कि वो दिनों में वो preparation करेंगे मतलब उस दिन वो perform नहीं करेंगे सिर्फ planning and preparation कि जो हमको presentation करना है जो performance देना उसके बार में planning फिर उसमें micromanagement में जाके वो planning करेंगे यह preparation days में यह भी होता है कि नई-ने skills सीखना seminar सेमिनार सेटेंड करना workshop सेटेंड करना tapes या वीडियो सुनना books पढ़ना कोई practice करना फिर कागजपेन लेके पूरा micromanagement करना लोगों इसाथ में चर्चा करना ऐसा पूरा मतलब वो planning करेंगे कि जिसमें वो एक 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 मैनीटली वो चर्चा करके जब results जो है यह perform करना है उसमें क्या होंगा उसका पूरा blueprint वो निकालते हैं और वह प्रिपरेशन डिस और उसमें वो इतना अच्छा planning करते हैं कि जब एक्चुली परफॉर्म करने का महुक आएगा तब आपको रुकने का कारेगरम ही नहीं कोई मतलब कोई यह नहीं बनता है कि अपने को रुकना पड़े सब क्योंकि इतना अच्छा प्लैनिंग किया रहा था कि खट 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 रिजल्स आ जाएगे तो यह हो गया सेकंड स्लॉट है प्रिपरेशन डिस वाला अब तीसरा स्लॉट जो है वह रिस्ट एंड रिक्रियेशन डिस अब यह जो दिन है यह समझो आपने एक हपता या दो दीन या चार दिन जो भी आपने मार्क किया होंगे तो यह दिनों मैं आप सिर्फ आराम करेंगे मतलब ना उसमें Business Meeting करेंगे ना फोन कॉल्स लेंगे ना कोई स्टाफ को मिलेंगे मतलब work related या business related कुछ भी activity आप करेंगे ने except in case of emergencies कोई एकदम serious है कोई बार आई हुई है कुछ आग लगी है मतलब ऐसी कोई emergency है तभी आपको लोग contact करेंगे otherwise आपको लोग contact करेंगे ने होता क्या है कि जब आप available है तो आपके staff के लोग आपको थोड़ी थोड़ी बात के लिए आके पूछते रहते अभी क्या करूँ अभी क्या करूँ अभी क्या करूँ और आप भी उस सुकता से उनको बताते कि अभी यह कर अभी वह कर मतलब doing में सब काम चलते रहता है और उनको मालूम है कि boss available है तो आपके पास में आते रहते और पूछते रहते staff जबाबदारी लेता नहीं है यह आपने उनको बोला कि except emergencies है तभी मुझे contact करना तो उसमें होगा क्या staff भी अपने आप develop हो जाएगा चोटे-चोटे decisions लेना फिर बड़े-बड़े decision लेना उसमें उनका training and development होना जरूरी है ज़र स्टाफ कोई मालूम बढ़ेगा कि हमको decision लेना है खुद को खुद बॉस नहीं है हमको उनके पास में जाने का नहीं है और decision आपने लिया गलती हो गई नुकसान हो गया तिभी allowed ह है गलतियों से सीखना allowed है बिल्कुल सीखो गलती करना भी allowed है और सीखना भी जरूरत है मगर एक गलती दुबारा मत करो तो यह आपने स्टाफ को बता दिया है कि बिल्कुल गलती करो गलती करने के लिए कोई problem नहीं है आप जितनी गलतिया करेंगे आपको शाबास मिलेगी तो गलतिया करो इसका मतलब decisions लो जबाबदारी लो काम करो और boss के पास में बार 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 मत जाओ इसमें वो train हो जाएंगे और आपके जो rest and recreation days है वो धरे धरे बढ़ते जाएंगे जब आप rest and recreation से वापस आएंगे तो आपको दिखेंगा सब कुछ अच्छा चल रहा है लो बच्चों के care लेने के लिए आपके पास में को ऐसे वेक्ति होंगे डादा दादी नाना नानी अंकल जो भी कुई है यह तो फिर बाजुवाले नेबर से उनके पास में आप बच्चे छोड़ देते हो इससे फाइदा यह है कि बच्चे भी independent हो जाते हैं और आपको भी दि बच्चेंज भी कर सकते हैं अब इसमें फाइदा यह होता है कि जब आप rest and recreation करते हो आराम करते हो वापस जब आते हो तो आप एकदम उस्था ही रहते हो बहुत एनरजी रहती है जैसा कुछ विटामिन खाके आया है और बहुत एनरजी लेके आया ऐसा कुछ लगता है क्यो आप इंप्लिमेंट कर सकते हो आने के बाद में आपको जो जोश, उस्था, जुनुन जो भी आपको ऐसा लगें कहा पर दो देखको आने के बाद में बहुत मज़ा वाजा जाएगा जैको वीकेंट से लिया आप आफ लेते हैं तो वैसे भी आपके शेनीवार ऋएवार कर सकते कि जिसमें और मज़ा कर सकते एंजॉय्मिट कर सकते लाइफ का और उसमें फिर आने के बाद में बहुत ताकत से बहुत स्पीड से आप काम कर सकूंगे तो यह रेश्टिंट Cristoss का और यह भी आपने करना वह जरूरी है ताकि आने के बाद में आपको बहुत काम करने मज़ा भी आजाएंगी प्रोड़क्टिविटी भी बढ़ जाएगी आउटपुड बढ़ेगा और धंदा बिजनेस आपका वह भी बहुत आगे बढ़ता जाएगा लोग छुट्टिया को लगता है कि मैं जाओंगा तो मेरे जंदा जंदा चौपट हो जाएगा ऐसा भी कुछ नहीं है यह आपने सिस्टिम लगा के रखिए और बिजनेस आटो पाइलट के उपर है तो आप गए भी तुभी कुछ बुरा होने वाला है नहीं तो आप इस तरह से आपका टाइम म लाइक करो बेल आएक होना था है उसके पर क्लिक करो ताकि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली बार आ जाएगे हमारा मकसद है सब के लिए मानसीक स्वास्ति और वेसन मुक्त भारत इसमें आपका भी हाथ लग जाएगा थैंक यू वेरी मच फॉर वाचि अजय को